हमने कल बताया था कि परसेंटेज स्टार्ट करने से पहले हमें पाँच पॉइंट आने बहुत जरूरी है, बहुत ज्यादा नेसेसरी। तो उन पॉइंट में से, पाँच पॉइंट में से कल हमने दो पॉइंट क्लियर कर लिए थे। एक बच्चे ने गुड मॉर्निंग लिखा था, ब्लैक उसे इस पर रिमूव करो, आप ही रिमूव करोगे उसको, ठीक है। चलो मना ही कर दिया, ठीक है, ओके, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो स्टूडेंट्स पाँच पॉइंट में से कल हमने दो पॉइंट कवर कर लिए थे और आज बचे हुए हम लोग तीन पॉइंट कवर करते हैं, ठीक है। तो अगर ये पाँच पॉइंट हमने कवर कर लिए परसेंटेज के, तो समझ लो हमारे परसेंटेज का प्लेटफॉर्म जो है वो रेडी हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद परसेंटेज के जो क्वेश्चन करने वो हमारे लिए बहुत ईजी हो जाएँगे। चलिए स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं अब, ठीक है। तो तीसरा पॉइंट है स्टूडेंट्स, तीसरा थर्ड पॉइंट है हमारा, आपको मैं बता देता हूँ थर्ड पॉइंट क्या। आज की क्लास हमारी बस इस पर हो जाएगी तीन पॉइंट पर, कल से हम लोग क्वेश्चन करने शुरू कर देंगे। और आपको बता दूँ, छोटे मोटे एग्जाम्स में या बड़े एग्जाम की बात कर लें, जो हम ये पाँच पॉइंट सीख रहे हैं इनमें से भी क्वेश्चंस आते हैं और डायरेक्ट आते हैं एग्जाम के अंदर। तो ऐसा मत सोचना आप लोग सब कि जो पाँच पॉइंट है बेकार हैं, बेकार नहीं है, एग्जाम में भी क्वेश्चन आते हैं और पूरे चैप्टर में ये आपका प्लेटफॉर्म रेडी करेंगे, ठीक है। चलिए तो स्टूडेंट्स हमारा जो तीसरा पॉइंट है, जो हमारा थर्ड पॉइंट है, जो हमें सीखना है, वो सीखना है हमें फेस टू फेस का नियम। फेस टू फेस का नियम, ये आखिरकार क्या रूल है, फेस टू फेस का रूल क्या चीज है ये। तो फेस टू फेस का रूल क्या है, ध्यान से सुनना मेरी बात को जो मैं बोल रहा हूं। दो साइड होती हैं स्टूडेंट्स, एक तो होती है लेफ्ट साइड और एक होती है बच्चों राइट साइड। दो साइड होंगी, एक लेफ्ट साइड और एक बच्चों राइट साइड। अब होगा क्या, होगा ये, मैं इसको रफ कर दे रहा हूं। जो चीज आप, एक तो मैं बता दूं जो राइट साइड है हमारी और जो ये लेफ्ट साइड है, राइट साइड में वो लिखोगे जो आपको क्वेश्चन में बिल्कुल रियलिटी में दिया हुआ होगा, और लेफ्ट साइड में सेम वही चीज लिखोगे लेकिन वो लिखोगे परसेंटेज में। मैं आपको एक एग्जांपल देके बता रहा हूं। मान लो किसी क्वेश्चन में आपको यहां पर क्वेश्चन में नंबर ऑफ गर्ल्स दी गई, नंबर ऑफ गर्ल्स दी गई आपको क्वेश्चन के अंदर। नंबर ऑफ गर्ल्स का मतलब है लड़कियों की संख्या दी गई, तो ये तो आपने लिख दिया राइट में, ठीक है। तो अगर राइट में आपने नंबर ऑफ गर्ल्स लिखी है यानी लड़कियों की संख्या लिखी है, तो रूल ये कहता है लेफ्ट में PERCENTAGE ऑफ गर्ल्स आएगा। समझ गए होंगे मेरी बात को अब आप लोग, और धीरे धीरे समझ जाओगे। तो अगर राइट में हमने लड़कियों की संख्या लिखी है तो लेफ्ट में हम लड़कियों का परसेंटेज ही लिखेंगे। और एग्जाम्पल देखिएगा, अगर मान लो राइट में हमने नंबर ऑफ बॉयज लिखे यानी लड़कों की संख्या लिखी जो हमें सवाल में दी गई, नंबर ऑफ बॉयज, तो आप लेफ्ट में परसेंटेज ऑफ बॉयज लिखोगे, परसेंटेज ऑफ बॉयज लिखोगे। क्लियर स्टूडेंट्स? तो ये चीज थोड़ा थोड़ा समझने की कोशिश करो। जो सवाल में देगा लड़कों की संख्या वो लेफ्ट में लिखोगे, सॉरी राइट में लिखोगे, और जो ये राइट में लिखोगे, और जो लड़कों का परसेंटेज होगा वो आप लेफ्ट में लिखोगे। अभी और एग्जांपल देखिएगा, मान लीजिए आपको खर्च दिया गया, खर्च एक्सपेंडिचर दे दिया रुपए में, रुपीज में, कि पाँच सौ रुपए का खर्चा है, छह सौ रुपए का खर्चा है, सात सौ का खर्चा है, तो इसके सामने खर्चा ही लिखा जाएगा, ये कंफर्म है, लेकिन परसेंट में लिखा जाएगा। आप लोग धीरे-धीरे मेरी बात को समझ रहे होंगे मैं बात क्या कहना चाह रहा हूं। तो मेन पॉइंट ये वाला है कि यहाँ जो खर्च है वो रुपीज में है, यहाँ जो खर्च है वो परसेंट में है, ठीक है। चलिए और एग्जांपल देखते हैं हम लोग। मान लीजिए यहाँ पर आपको इनकम दे दी, इनकम दे दी, और इनकम दे दी क्वेश्चन में रुपीज के अंदर। कोई एडमिट हुआ उसका एडमिट कर लेता हूं जरा एक सेकंड बच्चों। ओके, आज भी बहुत सारे बच्चे एब्सेंट हैं और बच्चे तो लगभग 25 के करीब हो गए हैं बैच में। चलिए कोई बात नहीं। तो क्वेश्चन में क्या करेगा वो, इनकम दे देगा बच्चों रुपीज में आपको। तो आपको क्या करना है, इसके लेफ्ट में आपको इनकम ही लिखनी है, इनकम ही लिखनी है, लेकिन परसेंट में लिखनी है, ये इंपॉर्टेंट चीज है। तो अब आप समझ गए होंगे, लड़कियों के सामने लड़कियां ही आएंगी लेकिन परसेंटेज में आएंगी, लड़कों के सामने लड़के आएंगे लेकिन परसेंटेज में आएंगे, खर्चे के सामने खर्चा आएगा लेकिन परसेंटेज में आएगा, और इनकम के सामने इनकम आएगी मतलब परसेंटेज में आएगी। एक लास्ट चीज और, मान लो आपको क्वेश्चन में, आपको क्वेश्चन में सड़े हुए आम दे दिए, सड़े हुए आम, सड़े हुए आम, मैंगो। संख्या में दे दिए कुछ भी, कि भाई मान लो कुछ भी है बीस, तीस, चालीस, पचास आम सड़ गए। तो इसके सामने आप सड़े हुए आम ही लिखोगे, लेकिन सड़े हुए आम की संख्या नहीं लिखोगे, आप सड़े हुए आम का क्या लिखोगे? परसेंटेज लिखोगे। दो स्टूडेंट्स और ऐड हुए हैं, ठीक है। तो इसके आगे आप क्या लिखोगे? सड़े हुए आम का आप लोग लिखोगे परसेंटेज। सड़े हुए आम ही आएँगे, लेकिन यहाँ परसेंट में आएँगे और यहाँ नंबर्स यानी संख्या के रूप में आएँगे। तो ये चीज आपको थोड़ा सा समझ करके चलना है और इसके ऊपर हम धीरे धीरे लगभग सात आठ क्वेश्चन को ट्राई करते हैं कि कैसे करने हैं। चलिए इसको आप लोग उतार लीजिए। अब नेक्स्ट एक मैं क्वेश्चन लिख देता हूँ। बहुत सिंपल से शुरुआत करूँगा बच्चों, और ऐसे एग्जाम बता रहा हूँ मैं। आ, ये जो फाइव पॉइंट्स हैं इनमें से एक सवाल जरूर बनता है एग्जाम के अंदर, ठीक है। क्वेश्चन आ जाएगा, किसी संख्या का, जो बच्चे पेन कॉपी लेके बैठे हुए हैं वो साथ साथ लिखते रहें। किसी संख्या का, किसी संख्या का तीस परसेंट, उसके बाद कोमा, एक सौ पचास है, एक सौ पचास है, तो संख्या क्या है? ये वो क्वेश्चन आपसे करेगा ये, तो संख्या क्या है क्वेश्चन मार्क। एक बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन। हाँ, तो ये देखो मैंने बहुत बेसिक से शुरुआत की है और धीरे धीरे इसको थोड़ा सा बढ़ाता रहूँगा, मैं वाइड करता रहूँगा। किसी संख्या का जो तीस परसेंट है बच्चों वो एक सौ पचास है, तो संख्या क्या है? तो देखो लैंग्वेज को पढ़ के खुद ही पता लग रहा है, वो कह रहा किसी संख्या की जो थर्टी परसेंट की जो वैल्यू है वो वन फिफ्टी है। तो हम क्या करेंगे, थर्टी परसेंट को बराबर रख देंगे वन फिफ्टी के, ये लो। और उसने पूछा है संख्या क्या है, तो आप इसका अर्थ पढ़ो, इसका अर्थ क्या होता है। इसका अर्थ मैंने कल बताया था, इसका अर्थ होता है सौ में से तीस, यानी सौ में से जो तीस भाग है वो वन फिफ्टी है, तो पूरा भाग, पूरा भाग यानी कि हंड्रेड परसेंट कितना होगा, बराबर क्वेश्चन मार्क। तो आपके पास एक सिंपल सा रास्ता होता है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो। तो जब क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो बच्चों वन फिफ्टी इंटू में हंड्रेड अपॉन में थर्टी। तो क्रॉस मल्टीप्लाई स्टूडेंट्स ऐसे होती है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये इन दोनों की मल्टीप्लाई होगी, वन फिफ्टी इंटू हंड्रेड होगा और अपॉन में बच्चों थर्टी आ जाएगा। तो ये काट पीट करके पाँच बार कट जाएगा और ये आ जाएगा पाँच सौ। तो एक तो मेथड हो गया हमारा क्रॉस मल्टीप्लाई का, ये तो बेसिक मेथड है जो सभी के अंदर लगेगा। बाकी इसके अलावा आप थोड़ा सा मॉडरेट लेवल भी यूज करो। मॉडरेट लेवल का मतलब ये है, आप ये कंपैरिजन तो तब करो जब आपका दिमाग काम ना करे या कैलकुलेशन थोड़ी टफ हो। बाकी आप इन दोनों नंबर में कंपैरिजन कर सकते हो। यानी ये वाला नंबर अगर डेढ़ सौ को आप फोकस करो, ये डेढ़ सौ जो है, वन फिफ्टी जो है, इस वाले थर्टी का, इस वाले थर्टी का कितना गुना है, कितना टाइम्स है, तो आपको रिजल्ट मिलेगा बच्चों, ये इसका पाँच गुना है, फाइव टाइम्स है। तो जब ये फाइव टाइम्स है ऐसे, तो आप इसका भी सेम फाइव टाइम्स कर देंगे, तो हंड्रेड का जो फाइव टाइम्स हो गया वो बच्चों फाइव हंड्रेड हो गया। तो इस तरह से आप कंपैरिजन भी कर सकते हैं। मेरा सजेशन आप लोगों सभी से ये है कि क्रॉस मल्टीप्लाई का यूज तब करें जब कंपैरिजन करने में आपको प्रॉब्लम हो रही हो, अन्यथा कंपैरिजन करें, क्रॉस मल्टीप्लाई में आप लोग टाइम वेस्ट ना करें। चलिए इसका स्क्रीनशॉट लेना हो ले लीजिएगा और अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एक क्वेश्चन मैं और लिखता हूं आप लोगों के लिए, क्योंकि साथ साथ मुझे आपसे पूछना भी है, ठीक है। किसी एक मिनट स्टूडेंट सर, मेरी स्क्रीन पे कुछ एक नोटिफिकेशन सा आ गया। चलिए क्वेश्चन है, किसी संख्या का, जी हाँ रिकॉर्डिंग लगा रखी है बिल्कुल, किसी संख्या का आ, मैं लिख देता हूं यहां पर सिक्सटी परसेंट, चलो टू फोर्टी है। ये इतना बेसिक मैथ चल रहा है, जो बच्चे सोचते हैं कि हमारा मैथमेटिक्स वीक है, तो मैं बिल्कुल बच्चों बेस से लेकर के चल रहा हूं आपको, ठीक है, ताकि कोई दिक्कत ना आए। किसी संख्या का सिक्सटी परसेंट टू फोर्टी है तो वह संख्या क्या है, फाइंड that number, ठीक है, तो वह संख्या क्या है, क्वेश्चन मार्क। अब इस क्वेश्चन को सब लोग करो, मैंने बताया था कि पेन कॉपी लेके बैठा करो। फोर हंड्रेड आएगा, ठीक है, ओके। जरा एक बार कितना आएगा बच्चों, चार सौ आएगा, ठीक है, वेरी गुड वेरी गुड, ठीक है ठीक है। आज एक नए स्टूडेंट जुड़े हमारे साथ, हाँ फोर हंड्रेड आएगा बस, ठीक है जी, बोलिए। एक हमारे साथ नए स्टूडेंट जुड़े हैं बिलाल। बिलाल ये बताओ कितना आंसर आया? यार आवाज कम नहीं आ रही मेरे पास, तो ठीक आ रही है आवाज। हम्म, आपकी आवाज ठीक आ रही है मेरे तक तो। देखो जरा माइक वगैरह चेक करो, हाँ उसका वॉल्यूम वगैरह चेक करो। हम्म, कपिल आंसर बोलो।
हाँ कपिल आंसर बोलो। 400 वेरी गुड। बहुत सिंपल क्वेश्चन दिया है, देखो 60% जो बराबर होगा स्टूडेंट्स वो 240 के होगा, और आपसे संख्या पूछी है तो नीचे 100% हो जाएगा, और हम लोग यूजिंग बाय क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं, या फिर मैंने बताया कि क्रॉस मल्टीप्लाई से पहले आप कंपैरिजन कर लो। तो ये जो 240 है इस वाले 60 का कितने गुना है, तो स्टूडेंट्स ये इसका सीधा सीधा 4 गुना है, 4 टाइम्स है। इसका हम लोग 4 टाइम्स कर देंगे तो हमारा जवाब आएगा 400। चलिए अभी मैं आपको ऐसे दो क्वेश्चन और सिखाता हूँ, मुझे भी कुछ और सिखाना है, क्योंकि मैं अभी यहाँ पर क्या सिखा रहा हूँ, मेरा उद्देश्य ये है कि बच्चे इस तरह से कंपैरिजन करना सीख जाएँ, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन और लिखता हूं मैं अभी यहाँ पर वो स्क्रीन पर। किसी संख्या का, किसी संख्या का 25% कोमा लगा देंगे 130 है, ठीक है, 130 है तो वह संख्या क्या है, फाइंड that number, वह संख्या क्या है, क्वेश्चन मार्क, ठीक है। अब यहाँ बिल्कुल सिंपल वे बन गया ये, जो 25% है वो इक्विवेलेंट है स्टूडेंट्स 130 के, हाँ बिल्कुल सही है, पाँच सौ बीस आएगा, चार सौ अस्सी क्यों आएगा, ठीक है। और संख्या पूछी है आपसे स्टूडेंट्स, हाँ तो 100%, हाँ ठीक है। अब देखो जरा, है ना, 500 भी, ठीक है ठीक है। अब जरा सुनिए बात ध्यान से प्लीज। इस वाले क्वेश्चन में अगर देखो एक बेसिक रूल बताया कि क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, तो क्रॉस मल्टीप्लाई तो यूनिक मेथड है, सब में लगेगा ही लगेगा, ठीक है ना। मैंने कहा कुछ थोड़ा सा एडवांस तरीका यूज करो, तो मैंने कहा कंपैरिजन कर लो। लेकिन इस क्वेश्चन में पिछले क्वेश्चन में क्या डिफरेंस है वो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं। अगर मैं इस वाले नंबर की कंपैरिजन इस वाले नंबर से करूं, यानी 130 की कंपैरिजन 25 से करूं, तो प्रॉब्लम ये आएगी बच्चों, कंपैरिजन सीधे तौर पे नहीं होगी, डायरेक्ट तौर पे नहीं होगी। तो आप देख सकते हैं 25 का जब टेबल पढ़ोगे तो 25 के टेबल में कहीं पर भी 130 नहीं आएगा, यानी 25 वन जा 25, 25 टू जा 50, 25 थ्री जा 75, 25 फोर जा 100 और 25 फाइव जा 125। यानी आप देख सकते हैं कि 25 के टेबल में कहीं भी 130 नहीं आने वाला। तो स्टूडेंट्स कंपैरिजन जब इन नंबर में ना हो पा रही हो तो आप एक रास्ता और चुन सकते हैं, आपके पास अभी एक विकल्प और है, कंपैरिजन इन दोनों नंबर में कर सकते हो। आप देख सकते हो कि ये वाला जो 100 है इस वाले 25 का कितना टाइम्स है, तो आपको साफ दिखेगा ये इसका फोर टाइम्स से चार गुना है। तो जब ये वाला पैटर्न चल रहा है, ये फोर टाइम्स है इस तरह से, तो आप इसका भी फोर टाइम्स करोगे 130 का सेम पैटर्न पर, तो आपका जवाब आएगा 520, 520। इस तरह से ही हम कर लेंगे। यानी कंपैरिजन करने के स्टूडेंट्स दो रास्ते हैं, या तो इन दोनों नंबर में कंपैरिजन करो, इन दोनों नंबर में कंपैरिजन करो, या फिर इन दोनों में। अभी मेरी बात सुनो, मैं पूरी बात बोल रहा हूं। आपके पास अभी दो रास्ते हैं जो मैं सिखाए हैं, या तो इन दोनों में करो कंपैरिजन, या फिर इन दोनों में करो, या फिर सबसे यूनिक क्रॉस मल्टीप्लीकेशन यूज करो। क्लियर? हाँ, तीन ही तरीके हैं। तो क्रॉस मल्टीप्लाई तो सब में लगेगा ही लगेगा। बाकी मैंने बता दिया कि क्रॉस मल्टीप्लाई करने से पहले अगर आप कंपैरिजन करो तो वो ज्यादा बेस्ट है, ठीक है। और अगर कंपैरिजन करने में दिक्कत आ रही हो, हाँ कंपैरिजन करने में कोई दिक्कत आ रही हो, हाँ बोलिए, हाँ फोर टाइम्स था बिल्कुल ठीक, हाँ मतलब इन दोनों की कंपैरिजन कर लेंगे, ए इन दोनों की, इन वाले दोनों की, है ना। हाँ इन दोनों की भी कंपैरिजन नहीं हो पा रही मान लो किसी वजह से, तो यार क्रॉस मल्टीप्लाई यूज कर लो, है ना। मतलब जहां जैसी सुविधा लगे वहां वैसा काम कर लो, सिंपल सी बात ये। हमें रास्ते सारे पता होने चाहिए। भाई आपको एक शॉप पर जाना है, वहां जाने के तीन रास्ते हैं, पहले जाओ शॉर्ट वाले से, वो बंद है दूसरे वाले से जाओ, वो बंद है तो फिर तीसरे वाले से जाओ, ठीक है ना। ये चीजें होती है ना। हाँ ठीक है, चलिए अभी मैं इसमें और क्वेश्चन लिखता हूं बच्चों। देखो बिल्कुल बेसिक से समझा के चल रहा हूं ताकि जो बच्चे पढ़ रहे हैं लाइव क्लास उन्हें ऐसा फील ना हो कि हमें समझ में नहीं आ रहा, ठीक है। चलिए मैं इसमें एक क्वेश्चन और लिखता हूं। आ, किसी हालात कुछ भी बन सकते हैं, ठीक है। तो मैं आपको सारे हालातों से कवर करा रहा हूं कि क्या क्या होंगे। किसी संख्या का मान लीजिए 40% जो है, कोमा लगा देंगे हम लोग, और 260 है, ये लो मैंने लिख दिया यहाँ पर। अब हालात ऐसे बन जाएंगे। और आपसे एक बात बता दूं, जरूरी नहीं कि संख्या पूछे, वो आपसे पूछ सकता है तो संख्या का, तो संख्या का आपसे वो बोल देगा 60% क्या है। तो देखो उसने थोड़ा सा एक बदलाव कर दिया मैंने क्वेश्चन में।
ये जो 40 परसेंट है, इसकी वैल्यू 260 है, बराबर रख देंगे इसको, ये लो। 40 परसेंट इक्वल टू टू और इस बार आपसे बच्चों संख्या नहीं पूछी। इस बार आपसे पूछा है संख्या का 60 परसेंट। तो हम क्या करेंगे, नीचे 60 परसेंट हम यहाँ पर हाँ अभी रुक जाओ जरा 1040 कहाँ से आएगा? नीचे 60 परसेंट लिख देंगे, देखो ये रहा, इस तरह से। कोई डाउट नहीं होना चाहिए मेरे हिसाब से किसी को। 40 परसेंट को हमने बराबर रख दिया 260 के, और हमसे बोला है कि संख्या का, इस संख्या का 60 परसेंट फाइंड करो। तो हमने यहाँ 60 परसेंट लिख दिया डायरेक्टली, ठीक है। अब मैंने आपको सिखाया था बच्चों कंपैरिजन, उसकी बात कर लेते हैं। दो रास्ते सिखाए थे कंपैरिजन करने के। पहला रास्ता ये वाला था, इन दोनों नंबर में कंपैरिजन करना अगर हो रहा है तो। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे 40 और 260 यानी 40 और 260 में डायरेक्टली कंपैरिजन नहीं हो रहा। यानी 40 का अगर टेबल आप फोड़ोगे, हाँ हाँ रुकिए जरा, भाई आंसर बोला मत करो बीच में, है ना, ठीक है, बात कट जाती है। तो अगर आप देखोगे तो 40 के टेबल में 260 नहीं आने का, चाहो तो पढ़ के ट्राई कर सकते हो। 40 से कम 40, 40 दूनी 80, 40 तिया 120, 40 चौका 160, 40 पंजे 200, 40 छिक्का 240, 40 सत्ते 280। आप देख सकते हो सीधा 240 से 280 पे जंप किया, यानी 260 नहीं आया। तो मैं क्या करूंगा, मैं ये करूंगा कि कंपैरिजन इन दोनों में नहीं करूंगा, ठीक है। तो अब मैं क्या करूंगा, मैं ये करूंगा कि कंपैरिजन जो है इन दोनों में ट्राई कर सकता हूं, इन दोनों में अगर हो रहा है। देखो इसमें कोई बहुत बड़ा टाइम लगेगा आपको, तो आंखों से देखते ही पता लग जाएगा कि कंपैरिजन हो रही है नहीं हो रही है। तो आप देख सकते हैं 60 और 40 में भी कोई कंपैरिजन नहीं हो रही, क्योंकि 40 के टेबल में 60 नहीं आने वाला। तो यानी कंपैरिजन के दोनों रास्ते बंद। तो अब आपके पास एक तीसरा रास्ता खुला हुआ, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन। तो जब हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो 260 इंटू में 60 और अपॉन में बच्चों 40, ये हम लिख देंगे यहाँ पर। तो जीरो से जीरो काट देंगे, और एक मिनट बच्चों इसको कैलकुलेट करो जरा आप लोग। तो जीरो से जीरो काट देंगे हम लोग, और ये लो, और दो से काट देंगे तीन बार, दो से काट देंगे दो बार, और इस दो से हम लोग ये काट देंगे एक सौ तीस बार, और 130 की और तीन की मल्टीप्लाई करूंगा बच्चों तो 390 फाइनल मेरा आंसर आ जाएगा, 390, ठीक है, 390। तो ये क्वेश्चन मेरे ख्याल से शायद सबको क्लियर हो गया होगा। अगर राहुल आवाज सुन रहे हैं, आज राहुल जुड़े हैं नए स्टूडेंट, राहुल लग रहा कई लोग जो है साइलेंट हो जाते हैं और नेटवर्क प्रॉब्लम हो जाती है। चलिए अभी मैं अगला क्वेश्चन कराने से पहले एक बात आपको बता दूं। अगर किसी सेंटेंस में, अगर किसी सेंटेंस, चाहे वो सेंटेंस, अगर किसी सेंटेंस में, चाहे वो सेंटेंस मैथ का हो, इंग्लिश का हो, हिंदी का हो, कहीं का भी हो, मैं फाइव वर्ड्स लिख रहा हूं फिलहाल, फाइव वर्ड्स, पांच शब्द लिख रहा हूं, फाइव वर्ड्स लिख रहा हूं। बड़ा, छोटा, ठीक है स्टूडेंट, बड़ा, छोटा, ज्यादा, कम, अधिक। फिलहाल मैंने पांच वर्ड लिखे हैं, फाइव वर्ड्स लिखे हैं। वर्ड्स तो और भी होते हैं बच्चों, लेकिन फिलहाल मैंने फाइव वर्ड्स लिखे हैं, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। ठीक है स्टूडेंट्स, तो यहाँ फाइव वर्ड्स लिखे हैं। आ, एक बड़ा है, छोटा है, ज्यादा है, कम है, अधिक है। अगर ये फाइव वर्ड्स किसी भी सेंटेंस के अंदर यूज होते हैं, ये वाले फाइव वर्ड्स किसी भी सेंटेंस में यूज होते हैं, तो इसका मतलब होता है कि वो सेंटेंस डिफरेंस को रिप्रेजेंट करता है, डिफरेंस को, वो सेंटेंस डिफरेंस को रिप्रेजेंट करता है, डिफरेंस को। ये लो, क्लियर। तो एग्जाम्पल तो मैं बोल के दिखा रहा हूं मैं, मान लो मैं बोलूं मैं अपने भाई से, ये जो फाइव, एक मिनट दोबारा बताता हूं, दोबारा रिपीट करता हूं, जो फाइव वर्ड्स मैंने बताए आपको, ये कौन कौन से, एक तो अधिक, कम, ज्यादा, दोबारा रिपीट कर रहा हूं, बड़ा, छोटा। अगर आपको ये वर्ड्स किसी सेंटेंस में दिख जाएं तो आप समझ लेना कि वो जो सेंटेंस है वो सेंटेंस डिफरेंस को रिप्रेजेंट करेगा, डिफरेंस को ध्यान रखना, डिफरेंस का मतलब अंतर को रिप्रेजेंट करेगा। मैं अभी उदाहरण देके समझा रहा हूं, फिलहाल तो मैंने पांच वर्ड के नाम बताए हैं, अधिक, कम, ज्यादा, बड़ा, छोटा। अगर ये वर्ड्स आते हैं तो वो सेंटेंस या वो वाक्य डिफरेंस को रिप्रेजेंट करता है। जैसे एग्जाम्पल, अब सुनिए ध्यान से, एग्जाम्पल मान लो मैं बोलूं मैं अपने भाई से, अपने भाई से पाँच वर्ष बड़ा हूँ। एक मैंने वाक्य लिखा, पाँच वर्ष बड़ा हूँ। तो अब सवाल ये है, ये जो हमने वाक्य लिखा है, मैं अपने भाई से पाँच वर्ष बड़ा हूँ, आप देख सकते हो ये वाला पॉइंट आगे, ये वाला पॉइंट बड़ा हूँ। तो ये सेंटेंस क्या बताने की कोशिश कर रहा है? अब आप मान लो आप ही बोल रहे हो कि सर मैं तो अपने भाई से पाँच वर्ष बड़ा हूँ, तो आप मुझे क्या बताने की कोशिश कर रहे हो? आप मुझे डिफरेंस बताने की कोशिश कर रहे हो अपने में और अपने भाई में। ठीक है स्टूडेंट्स, और एग्जाम्पल देखिए भाई, आप बोलो सर मैं तो अपने भाई से पाँच साल बड़ा हूँ या मैं तो अपनी बहन से तीन साल छोटा हूँ, तो ये क्या बताने की कोशिश कर रहे हो आप? डिफरेंस को बताने की कोशिश कर रहे हो। चलिए और चीज देखते हैं और एग्जाम्पल देखते हैं। मेरी आय, आय का मतलब बच्चों इनकम, ठीक है, मैं इसको इंग्लिश में लिख देता हूँ, कई सारे बच्चे कंफ्यूज जाते हैं कि ये क्या चीज आ गई। मेरी इनकम रवि से, रवि कोई लड़का है, रवि से पाँच हजार रुपए कम है। ये हमने एक सेंटेंस दिया आपको, ठीक है ना, कोई क्वेश्चन नहीं है, सेंटेंस दिया बस। मेरी इनकम रवि से पाँच हजार रुपए कम है, तो आप देख सकते हैं ये वाला वर्ड आ रहा है बच्चों, कम है। तो मैंने अभी बताया जब भी फाइव वर्ड्स, फाइव वर्ड्स कौन कौन से, अधिक, कम, ज्यादा, बड़ा, छोटा, जब भी ये फाइव वर्ड्स यूज होंगे तो इसका मतलब वो डिफरेंस को रिप्रेजेंट करता है। यानी ये जो पाँच हजार है ये डिफरेंस को रिप्रेजेंट करता है किस किस में, मेरी इनकम और रवि की इनकम में, यानी रवि की इनकम और मेरी इनकम में पाँच हजार रुपए का अंतर है, डिफरेंस है। पहले मुझे बताओ यहाँ तक कोई डाउट किसी बच्चे को तो वो हिंट दे सकता है मुझे, मैं दोबारा समझा दूँगा, ठीक है, क्योंकि बेस ही चल रहा है अभी और ये बेस क्लियर होना बहुत जरूरी है, ठीक है, क्लियर है ना? हाँ, ये फाइव वर्ड्स याद रखना, अधिक, कम, ज्यादा, बड़ा, छोटा, ठीक है, ये हमेशा डिफरेंस को रिप्रेजेंट करते हैं, डिफरेंस को प्रदर्शित करते हैं। चलिए मैं क्वेश्चन लिखता हूं बच्चों, ये मैंने तुम्हें इतना क्यों समझाया, मैं क्वेश्चन लिख देता हूं। किसी संख्या का, किसी संख्या का तीस परसेंट तथा दस परसेंट का योग, योग का मतलब होता है बच्चों सम, एस यू एम सम, ठीक है स्टूडेंट, सम जो है हम्म, लिख देते हैं यहाँ पे फोर हंड्रेड फिफ्टी है, तो संख्या क्या है? तो एक क्वेश्चन हमने आपको दे दिया ये। क्वेश्चन था किसी संख्या का 30 परसेंट तथा 10 परसेंट का योग 450 है तो संख्या क्या है? ये फ़िलहाल जो मैंने आपको समझाया ये उस पर आधारित क्वेश्चन नहीं है, वो आगे आएगा भी, ये थोड़ा सा अलग है। यहाँ देख सकते हो किसी संख्या का तीस परसेंट और दस परसेंट का जो योग है, ये जो योग है, ये वाला सम जो है, ये वाला सम, ये 450 है, ठीक है। तो संख्या क्या है? तो आप देख सकते हैं जो ये 450 है बच्चों, ये 450 जो है ये सम है। सम का मतलब ये योग है, साफ साफ लिखा है कि सम जो है वो 450 है, 450 है। तो फेस टू फेस का नियम ये कहता था, अगर आपने यहाँ पर ये सम लिखा हुआ है, सम का मतलब योग लिखा हुआ है, तो यहाँ पर भी आप लोग योग ही लिखोगे। अब सवाल ये है योग किस किस का है, तो आप देख सकते हैं ये जो योग है बच्चों ये 30 परसेंट और 10 परसेंट का है, और 30 और 10 परसेंट का जो योग होता है वो होता है 40 परसेंट। तो यहाँ पर मैं लिख दूँगा 40 परसेंट ये लो, ठीक है स्टूडेंट्स। और उसने पूछी है मुझसे संख्या, तो मैं नीचे लिखूँगा 100 परसेंट ये लो। और इसके बाद मैं कंपैरिजन, देखो देखते ही पता लग जाएगा कंपैरिजन नहीं हो पाएगी किसी भी तरह से, ना तो ऐसे हो पाएगी कंपैरिजन और ना ऐसे हो पाएगी। तो मैं क्या करूँगा, मैं करूँगा क्रॉस मल्टीप्लाई। तो इसका स्क्रीनशॉट लेना हो ले लो किसी को, क्योंकि मैं इसको रफ कर दूँगा ऊपर वाले को, ठीक है स्टूडेंट्स। ये मैं रफ कर देता हूँ ये वाला हिस्सा, इसकी जरूरत नहीं है हमें। अब हम करते हैं स्टूडेंट्स क्रॉस मल्टीप्लाई। चलिए क्रॉस मल्टीप्लाई में क्या करेंगे, सब लोगों ने वैसे कर भी लिया होगा। 450 इंटू में 100 और अपॉन में स्टूडेंट्स 40 यानी 40। इसे काट देंगे, इसे काट देंगे बच्चों 25 बार, और 25 की और 45 की मल्टीप्लाई करके जो भी रिजल्ट आएगा वो आपका आंसर हो जाएगा। 1125 आया, लिख दूं डन, ठीक है ठीक है, मैंने मल्टीप्लाई नहीं करी, सही है, वेरी गुड, ठीक है। चलिए अभी एक क्वेश्चन और लिखता हूं मैं यहाँ पर स्क्रीन पर, इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहो ले लो। चलिए एक क्वेश्चन और, किसी अच्छा स्टूडेंट्स जो बच्चे जुड़े हुए हैं आपको बता दूँ, हम बीच में डिस्कनेक्ट होते हैं तो आप लोग दोबारा कनेक्ट हो जाना, जो भी मतलब एकदम तुरंत कनेक्ट होना, ठीक है। किसी संख्या का, किसी संख्या का और लिख देता हूं यहाँ पे पंद्रह परसेंट व दस परसेंट का योग, योग यानी बच्चों सम बोलेंगे इंग्लिश में इसको, सम, और लिख देते हैं थ्री हंड्रेड है, ठीक है, तो उस संख्या का, तो उस संख्या का, तो उस संख्या का फोर्टी परसेंट बताइए, बताओ। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो बच्चों, क्योंकि मैं क्वेश्चन को रफ करने वाला हूँ, मतलब नीचे लिख के फिर ऊपर वाला रफ कर दूँगा। जो लिख रहे हैं वो लिख लें, जो स्क्रीनशॉट ले रहे हैं स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक है। तो आप यहाँ देख सकते हैं बच्चों, ये वाली जो चीज है लिखा है किसी संख्या का पंद्रह परसेंट और दस परसेंट का जो योग सम है, ये वाली इंपॉर्टेंट चीज है, ये वाली ए, ये वाली देखो, ये उसने साफ बोला है, क्लियर बोला है कि जो थ्री हंड्रेड है ये बच्चों सम है यानी योग है। आ, अभी बोलो मत आंसर प्लीज, <laughs> थोड़ा बोलो मत। वेरी गुड वेरी गुड, ठीक है, अभी बोलो मत आंसर को, ओके। तो ये थ्री हंड्रेड है और फोर्टी परसेंट की वैल्यू बतानी है। तो देख सकते हो रूल क्या कहता है, रूल ये कहता है ये थ्री हंड्रेड यहाँ लिखोगे बच्चों, और ये हमारा योग यानी सम है। तो फेस टू फेस का नियम ये कहता है अगर ये सम है तो सामने हम लोग सम ही लिखेंगे, और सम है ये इस पंद्रह का और दस, तो पंद्रह और दस का जो सम है बच्चों वो होता है ट्वेंटी फाइव। और आपसे अगर वो संख्या पूछता तो हम लिखते नीचे हंड्रेड परसेंट ट्वेंटी फाइव के, लेकिन संख्या नहीं पूछी, आपसे पूछा है संख्या का फोर्टी परसेंट, तो यहाँ पर लिखेंगे बच्चों फोर्टी परसेंट और यूजिंग बाय क्रॉस मल्टीप्लाई हम लोग कर देंगे। मैं ऊपर वाला रफ कर रहा हूँ क्योंकि स्पेस नहीं बचा है। इसका स्क्रीनशॉट मुझे लग रहा है आप लोगों ने ले लिया होगा। जी अनुज कनेक्ट हैं, बस एक मिनट में शुरू कर रहे हैं, एक मिनट से भी कम टाइम में शुरू कर देते हैं। हाँ वो डिस्कनेक्ट किया, बीच में कई बार हो जाती है प्रॉब्लम सी, पता नहीं क्या हो गई थी आज, है ना। चलो कोई नहीं, ठीक है। और सारे जुड़ गए, चौदह स्टूडेंट जुड़ गए हैं, एक दो जुड़ जाएँगे बाद में। एक और आ गए रोहित, ठीक है, एक और आए सोलह। अच्छा अब्सेंट रहने की अभी भी मतलब मोबाइल पे भी अब्सेंट रहते हैं बच्चे बहुत सारे भी।
हाँ पता नहीं क्यों मतलब तो आना जाना कहीं पड़ता ही नहीं फिर भी, लेकिन ट्वेंटी फाइव के करीब स्टूडेंट्स हैं, रोज इतने ही अब्सेंट रहते हैं। चलिए। अच्छा। अरे बस आपस में बात मत करो बिल्कुल भी। ठीक है चलो भाई आ जाओ भाई। तो वो क्वेश्चन तो खैर रफ हो गया, वो था यहाँ पे याद, याद आ गया, वो ये था कि थ्री हंड्रेड आपको दिया गया था और स्टूडेंट कनेक्टेड हुए हैं, ठीक है गुड। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर आपको क्या दिया था, तो थ्री हंड्रेड दिया था, ये वाला थ्री हंड्रेड था ना वैल्यू तो, हाँ, और थ्री हंड्रेड सम था वो पंद्रह का और दस का, पंद्रह परसेंट और दस परसेंट का, तो पच्चीस परसेंट लिखेंगे यहाँ पर सामने हम लोग सम, और हमें संख्या का फोर्टी परसेंट बताना था, शायद फोर्टी परसेंट, यस यही था ना, ठीक है। तो यूजिंग बाय क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो या चाहो कंपैरिजन कर लो, मैं दोनों तरीके बता रहा हूं आपको। कम, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो आपको क्या करना होगा, थ्री हंड्रेड इंटू में बच्चों फोर्टी और अपॉन में ट्वेंटी फाइव, और ये इससे कट जाएगा सीधा सीधा बारह बार, और मल्टीप्लाई करोगे बच्चों तो फोर एट जीरो आ जाएगा ये लो आंसर। और अगर कंपैरिजन करना चाहते हो तो इन दोनों में कंपैरिजन हो सकती है, अगर आप 25 का टेबल पढ़ना चाहें तो 25 इंटू ट्वेल्व होता है बच्चों 300, तो इसका भी हम लोग 12 टाइम्स कर देंगे तो डायरेक्ट 480 कंपैरिजन भी कर सकते हो, और कंपैरिजन में कोई दिक्कत आती है तो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन भी कर सकते हो। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। ओके ठीक है स्टूडेंट्स, एक क्वेश्चन लिखते हैं थोड़ा अलग अब। किसी संख्या का, किसी संख्या का 40% उस संख्या के, उस संख्या के 25% से 25% से 300 अधिक है, अधिक है तो संख्या क्या है? What is number आपको संख्या बतानी है। तो एक बार जरा जो मैंने आपको अभी दस मिनट लिए थे समझाने में कि फाइव वर्ड्स का यूज़ होकर, यहाँ पे वो बात आ गई अब, अधिक, कम, ज़्यादा, बड़ा, छोटा तो वो डिफरेंस को रिप्रेजेंट करता है स्टूडेंट्स। तो आप देख सकते हो क्वेश्चन की लैंग्वेज को पढ़ करके, किसी संख्या का 40 परसेंट उस संख्या के 25 परसेंट से 300 अधिक है। देखो ये वाली बात बड़ी इंपॉर्टेंट है 300 अधिक है। अब ये जो वर्ड आया है 300 अधिक है तो इसका मतलब ये डिफरेंस को रिप्रेजेंट कर रहा है। यानी हम ये कह सकते हैं जो 300 है स्टूडेंट्स वो हमारा डिफरेंस है, ठीक है। और फेस टू फेस का नियम ये कहता है कि डिफरेंस के सामने डिफरेंस ही आना चाहिए। ये कहता है बच्चों फेस टू फेस का नियम। तो इन दोनों में डिफरेंस कितना है वो देख लो अब आप। तो 40 में और 25 में जो डिफरेंस बनता है स्टूडेंट्स वो बनता है 15 का 15 का। तो यहाँ पर लिख देंगे 15 परसेंट और आपसे पूछी है संख्या संख्या लिख दोगे यहाँ पर 100 परसेंट। कंपैरिजन आराम से हो जाएगी, यहाँ पे बहुत इजीली कंपैरिजन हो जाएगी। चाहो क्रॉस मल्टीप्लाई भी कर सकते हो, बट कंपैरिजन इन दोनों में आराम से हो जाएगी। और देख सकते हो ये वाला जो 300 है, हाँ ये वाला इसका जो है और ट्वेंटी टाइम्स है, ट्वेंटी टाइम्स। तो इसका भी आप ट्वेंटी टाइम्स करेंगे तो आंसर आएगा टू थाउज़ेंड। ये बताओ स्टूडेंट्स, मैं आ, मतलब कुछ जल्दीबाजी तो नहीं है, समझ में आ रहा नहीं आ रहा सबको? आ रहा समझ में? ठीक है ठीक है, गुड गुड। किसी को प्रॉब्लम हो तो बीच में रोक देना कि सर ये चीज कैसा है, मैं समझा दूँगा, ठीक है। चलिए मतलब यहाँ पे मैंने आ, कौन बोल रहे हैं? जी जी बताइए बताइए क्या बताना है मुझे। क्वेश्चन ये था बेटा कि किसी संख्या का 40 परसेंट उस संख्या के 25 परसेंट से 300 अधिक है, ठीक है, तो संख्या क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे एक वर्ड आया बेटा अधिक, तो ध्यान रखो इंग्लिश में इसको मोर बोलते हैं। जब भी more than, less than, greater than इस तरह के वर्ड यूज होते हैं इंग्लिश में लैंग्वेज में, तो वो हमेशा डिफरेंस को रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये जो अधिक वर्ड आया है ये डिफरेंस को रिप्रेजेंट कर रहा है, मतलब जो 300 है बेटा ये डिफरेंस है, ठीक है। अब ये 300 डिफरेंस था तो हमने डिफरेंस के सामने बेटा डिफरेंस लिख दिया। अब सोचने वाली बात यह है कि डिफरेंस है किस किस चीज का ये, तो डिफरेंस जो है बच्चों ये है डिफरेंस इस 40 का, इस वाले 40 का और 25 का। तो 40 का 25 का डिफरेंस होता है बेटा 15 परसेंट, ठीक है। तो यहाँ पर लिख देंगे बेटा 15 परसेंट और उसने बोला है संख्या क्या है तो संख्या नीचे लिखेंगे 100 परसेंट और यूजिंग बाय क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो या फिर कर लो कंपैरिजन। तो ये वाला 300 बिटिया ये बैठता है इसका कितना गुना, 20 टाइम्स बैठता बेटा, ठीक है। और जब ये 20 टाइम्स बैठ जाएगा तो इसका भी 20 टाइम्स करोगे तो आंसर आएगा 2000, ये आएगा 200। इंग्लिश में क्वेश्चन ये बन जाएगा, नंबर ये बन जाएगा आपका 40 percent of a number is three hundred more than या greater than that of that number of 25 percent, find the number, ठीक है। तो चलिए खैर आगे बढ़ते हैं। एक क्वेश्चन बच्चों अभी मैं और लिखूंगा इस तरह का, अभी यहाँ पर बात खत्म नहीं करेंगे, अभी बात और बढ़ाएंगे आगे। बिल्कुल क्वेश्चन पीडीएफ मैंने सेंड कर दिया होगा तुम्हें, नहीं करा पीडीएफ मिल गया होगा, पीडीएफ मिल गया, नहीं मिला तो मेरे से पर्सनली कांटेक्ट कर लेना, व्हाट्सएप पे मुझे डाल देना, मैं पीडीएफ सेंड कर दूंगा आपको। किसी संख्या का यहाँ लिख देते हैं इस बार, चलो लिख देते हैं थर्टी परसेंट उस संख्या के, कौन एडमिट हुआ है, प्रशांत देवल, हाँ जी हाँ जी वही पीडीएफ परसेंटेज का मैं उसमें आज आपको होमवर्क भी दूंगा, है ना। हाँ मैं पीडीएफ खोल के दिखाऊंगा, उसमें आपको होमवर्क भी दूंगा आज। किसी संख्या का थर्टी परसेंट उस संख्या, एक मिनट बच्चों, उस संख्या के उस उसी उसी मतलब सेम नंबर के, ठीक है, उसी संख्या के ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी नहीं पहले अधिक था ना, ठीक है मैं थोड़ा चेंज कर देता हूँ, फोर्टी कर लो, यहाँ पर क्या दिक्कत होगी, फोर्टी परसेंट से, ठीक है चार सौ कम है, कम है, तो संख्या क्या है, फाइंड द नंबर, ठीक है, फाइंड दैट नंबर. तो आप यहाँ देख सकते हैं इंपॉर्टेंट चीज क्या लिखी है, जो पढ़ने वाली समझने वाली चीजें होती हैं। किसी संख्या का थर्टी परसेंट ठीक है, उसी संख्या के फोर्टी परसेंट से ठीक है, चार सौ कम है। देखो ये वाला वर्ड आ गया, ये वाला जो मैंने आपको समझाया था। जब भी फाइव वर्ड्स में से कोई सा भी वर्ड वर्ड आ जाए, अधिक कम ज्यादा बड़ा छोटा, तो समझ जाओ डिफरेंस है, माइंड पे एकदम क्लिक कर लो डिफरेंस है। अब इसका मतलब ये हुआ जो ये 400 है बच्चों, ये आपका डिफरेंस है, और जब ये डिफरेंस है तो नियम ये कहता है कि डिफरेंस के सामने डिफरेंस ही आएगा, और ये डिफरेंस है बच्चों किसका, इस वाले थर्टी का और इस वाले फोर्टी का। तो थर्टी और फोर्टी में डिफरेंस होता है बच्चों टेन परसेंट का। ये लो, संख्या पूछी है, नीचे हंड्रेड परसेंट लिख दो और कंपैरिजन कर लो। कंपैरिजन यहाँ पर बहुत आसान है, कैसे भी कर लो। ऐसे करोगे कंपैरिजन तो ये इसका फोर्टी टाइम्स हो गया और इसका भी फोर्टी टाइम्स कर दो तो जवाब आ जाएगा हमारा चार हजार, फोर थाउजेंड। ये लो, ठीक है। और आपको बता दूं परसेंटेज के अंदर जो हम ये बात सीख रहे हैं ना, कौन सी बात सीख रहे हैं, पांच बातें सीख रहे हैं। तो कल पहली बात सीखी, दूसरी बात, तो दूसरी वाली बात बहुत इंपॉर्टेंट है और ये तीसरी वाली बात बहुत इंपॉर्टेंट है। यानी दो बात ये ऐसी हैं कि पूरे चैप्टर में यूज होनी है, तो इनमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। चलिए स्टूडेंट्स, मैं अगला क्वेश्चन लिखता हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन लिखता हूँ, ठीक है। दो क्वेश्चन अभी और करा रहा हूँ, उसके बाद हम फिर चौथी बात और पांचवी बात को जल्दी से रिवाइज कर लेंगे, उसमें कुछ नहीं है, वो बहुत आसान है, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन लिखते हैं यहाँ पर। एक क्लास में, एक क्लास में चालीस परसेंट बॉयज हैं, ठीक है students, there are forty percent boys in the class, boys हैं, ठीक है। आगे वो कहता है तथा तीन सौ गर्ल्स हैं, गर्ल्स मतलब लड़कियां हैं। तो कक्षा में टोटल कितने स्टूडेंट्स हैं ये बताना है। तो कक्षा में टोटल कितने स्टूडेंट्स हैं। अब ये क्वेश्चन एग्जाम में आ गया, मान लीजिए एक कक्षा में 40% तो बॉयज हैं और 300 गर्ल्स हैं, तो स्टूडेंट बताने हैं। अब आप सबसे पहले ये देखो इसमें नंबर की फॉर्म में कौन दिया, क्या दिया हुआ। नंबर की फॉर्म का मतलब न्यूमेरिकल वैल्यू में क्या दिया हुआ है। तो आप देखेंगे यहाँ पे न्यूमेरिकल वैल्यू में जो दिया है बच्चों वो ये चीज दी हुई है, ये वाली, ये वाली। और मैंने आपको बताया था जो न्यूमेरिकल वैल्यू में चीज दी हुई है उसको राइट में लिखेंगे, राइट में, यानी राइट मतलब यहां पर लिखेंगे बच्चों ये वाला 300। और ये है बच्चों गर्ल्स, ये है गर्ल्स। और फेस टू फेस का नियम यही था, अगर आपने यहां पर राइट में नंबर ऑफ गर्ल्स लिखा है तो लेफ्ट में गर्ल्स ही लिखी जाएंगी, ये कंफर्म है, लेकिन परसेंट में लिखी जाएंगी। इंपॉर्टेंट चीज ये है, किसमें लिखी जाएंगी, परसेंट में लिखी जाएंगी। हाँ, अब देखो यहाँ पे बच्चे हो जाते हैं थोड़ा सा कंफ्यूज। अब जरा ये देखते हैं बॉयज वाली लाइन में क्या लिखा था।
ये दिया था इसने 40 परसेंट बॉयज़ हैं, लेकिन स्टूडेंट मुझे यहाँ पर बॉयज़ नहीं लिखने, मुझे यहाँ पर गर्ल्स लिखनी है। तो एक बहुत कॉमन सेंस है, इसका अर्थ समझो, अर्थ। कल मैंने आपको अर्थ पढ़ना सिखाया था, बड़ा इंपॉर्टेंट पहले पॉइंट पर। तो 40 परसेंट बॉयज़ का अर्थ होता है 100 में से 40 बॉयज़ हैं, यानी 60 लड़कियाँ हैं 60 लड़कियाँ हैं। तो हम क्या करेंगे यहाँ पर, अभी देखते हैं देखते हैं, रुक जाओ जरा, दोस्तों क्यों आएगा इसका आंसर? तुम तुम पता नहीं क्यों आगे आगे कर रहे हो क्वेश्चन को, मैं समझा रहा हूँ तुम आगे आगे कर रहे हो। तो पहले मुझे ये बताओ, ये 60 परसेंट जो मैंने गर्ल्स लिखा सबको क्लियर है? यहाँ तो कोई कंफ्यूजन नहीं है किसी को, ठीक है? गर्ल्स के सामने गर्ल्स आएँगी, सीधा सीधा फंडा है। अब यहाँ पे क्या था, यहाँ पे दिया था बॉयज और 40 परसेंट बॉयज दिया था, तो 40 परसेंट बॉयज का मतलब होता है 40 में से, सॉरी 100 में से 40 बॉयज हैं, तो मतलब 60 गर्ल्स हैं, तो 60 परसेंट बराबर रख दिया 300 के। उसने पूछा मुझसे टोटल स्टूडेंट, तो मैं नीचे लिख दूँगा 100 परसेंट और उसके बाद यूजिंग बाय क्रॉस मल्टीप्लाई। तो जब मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करूँगा बच्चों, तो क्रॉस मल्टीप्लाई की जरूरत भी नहीं है यहाँ पे, खैर कंपैरिजन बड़े आराम से हो जाएगी, कंपैरिजन ही कर लो। ये वाला इन दोनों में हो जाएगी कंपैरिजन। 60 का 5 टाइम्स 300 बैठता है, तो इसका 5 टाइम्स करो और जवाब आएगा आपका 500। मुझे ये बता दो कि इसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एक और लिखते हैं यहाँ पर क्वेश्चन, बड़ा बेहतरीन सा लिखते हैं बच्चों क्वेश्चन, ठीक है। चीनी तथा पानी तथा पानी के घोल में, घोल मतलब सॉल्यूशन में, घोल में थर्टी परसेंट चीनी है तथा 280 लीटर पानी है, तो कुल घोल कितना है, मतलब टोटल सॉल्यूशन कितना है, कुल घोल बताना है क्वेश्चन मार्क। तो क्वेश्चन को रीड कर सकते हो बच्चों आप। क्या कह रहे हो अनुज? हाँ, कुल मिश्रण कह दे, कुल घोल कह दे, ठीक है, कह सकता है बिल्कुल, हाँ बिल्कुल एक ही बात है। इसको रफ करो भाई, किसने लिखा है 400, ऐसा मत लिखा करो स्क्रीन पर कुछ भी।
ठीक है स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे लिखा हुआ है चीनी तथा पानी का कोई घोल है, मिश्रण है, मिक्सचर है, और उसमें थर्टी परसेंट चीनी है तथा 280 लीटर पानी है, तो कुल घोल बताना है। इसमें पहले आपको बच्चों फोकस ये करना है, हाँ सुनिए सुनिए बात प्लीज सुनिए। सबसे पहले आपको फोकस ये करना है कि न्यूमेरिकल वैल्यू में क्या दिया हुआ है। तो आप यहाँ पढ़ सकते हैं न्यूमेरिकल वैल्यू में दिया हुआ है 280 लीटर पानी, तो यहाँ 280 लीटर पानी लिखोगे, वाटर लिखोगे बच्चों। और नियम ये कहता है वाटर के सामने वाटर ही लिखा जाएगा, लेकिन परसेंट में लिखा जाएगा। तो आप इसको पढ़ सकते हो, ये क्या चीज थी, ये थी चीनी। और 30% चीनी का अर्थ होता है कि 100 में से 30 चीनी है, तो बाकी बचा 70 यानी 70 बच्चों वो पानी है, ये लो। और उसने पूछा है कुल घोल बताओ, टोटल मिक्सचर बताओ, कुल मिश्रण बताओ, तो यहाँ पे लिखेंगे 100% और हम लोग करेंगे कंपैरिजन, कर लो बड़े आराम से कंपैरिजन होगी बच्चों। ये इसका 4 टाइम्स है, इसका भी 4 टाइम्स कर दो और जवाब आ जाएगा आपका 400। कंपैरिजन करने में कोई प्रॉब्लम होती है तो आप लोग क्रॉस मल्टीप्लाई यूज कर लेना। अब मैं इसका एक क्वेश्चन, जी बोलिए, जी बोल दीजिए। हाँ मैंने बोल दिया सबको, कोई आंसर नहीं बोलेगा अभी इस बार, जो आंसर बोलेगा उसको मैं ग्रुप से आउट कर दूँगा, ठीक है। हम्म, जब तक मैं किसी का पर्टिकुलर नाम ना लूं तब तक आप आंसर नहीं बोलेंगे, ये बात बिल्कुल सही है, ठीक है। 400। चलिए अब मैं एक क्वेश्चन दे रहा हूं और देखो प्लीज सीरियसली ग्रुप को मेंटेन करके रखो, आंसर कोई नहीं बोलेगा, जिसका मैं नाम लूँगा वही आंसर बोलेगा, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन और, और आप लोगों के लिए स्टूडेंट ये क्वेश्चन है, कोई इस समय पर एडमिट हुआ है, देखते हैं कौन एडमिट हुआ है भाई, टाइम तो आउट होने वाला है। एडमिट आयुषी का आज गड़बड़ कर रहा है मोबाइल, ठीक है स्टूडेंट्स। तो आगे बढ़ते हैं, चलिए एक क्वेश्चन लिखता हूं आप सब लोगों के लिए। क्वेश्चन क्या लिख दूं, हाँ ठीक है। एक आदमी यानी एक मैन, एक मैन अपनी इनकम का, अपनी इनकम का क्वेश्चन बच्चों कुछ भी बन सकता, कुछ भी, ये तो जो मेरे मन मारे में लिख रहा हूं। एक आदमी अपनी इनकम का 60% खर्च कर लेता है, मतलब एक्सपेंड, एक्सपेंड कर देता है, ठीक है, 60% खर्च करता है, आगे दे देगा तथा चार हजार रुपए बचाता है। आंसर कोई नहीं बोलेगा भाई, मुझे माइक से पता लग जाता कौन आंसर बोल रहा है, उसका माइक हिल जाता, वो मतलब वाइब्रेट करता, ठीक है। तथा चार हजार रुपये बचाता है, तो उसकी इनकम बताओ।
तो उसकी इनकम बताओ, his income आपको बतानी है। ये एक क्वेश्चन मैंने बच्चों आपके लिए दे दिया है, देखते हैं क्या करते हैं आप लोग। एक मैन अपनी इनकम का 60% खर्च करता है तथा चार हजार रुपये बचाता है, तो उसकी इनकम बतानी है, his income बतानी है। क्वेश्चन करिए आप सब लोग, तब तक मैं देखता हूं कि यस नाम देखता हूं लिस्ट में कि पूछना है मुझे। आंसर कोई ना बोले, सब लोग अपना अपना काम करते रहें। ठीक है, आज कुछ नए बच्चे जुड़े हैं, उनसे पूछ के देखते हैं। मिस्टर राहुल कुमार, राहुल कुमार आवाज सुन रहे हैं तो आंसर बताएं। राहुल थोड़ा तेज बोलो, आवाज कम आ रही है। दस हजार, चलो ठीक, वेरी गुड। अभी और पूछते हैं आंसर। बिलाल सेफ अगर आवाज सुन रहे हैं तो बताएं आंसर कितना आया। बिलाल टेन थाउजेंड ही आ रहा, ठीक है ठीक है, वेरी गुड। और मंजू आप बताएं आंसर। मंजू जी आंसर बताएं अगर सुन रहे हैं आवाज तो। आयुषी सैनी आप बताएं आंसर। आयुषी आवाज आ रही हो तो कितना आंसर आएगा आयुषी? हाँ तुम्हारा ही कट रहा है आज बार बार, मैं बार बार देख रहा हूँ तुम्हारा बार बार जो है मेरे पास एडमिट के लिए आता है। हम्म हाँ आज तो आपके में प्रॉब्लम हो रही है बस, किसी में नहीं हो रही। चलो खैर कोई नहीं, इरिटेट मत हो, इरिटेट मत हो, ये तो इंटरनेट है, कर क्या सकते हैं ना, ठीक है। ये बताएं, एक और जुड़े हुए हैं हमारे साथ, ओके भाई, ये ओप्पो एफ सेवन वाले कौन है और ओप्पो एफ थ्री वाले कौन है? ये पहले ओप्पो एफ एफ सेवन वाले बोलो। अभिनीत, अच्छा अभिनीत एफ थ्री है, ठीक है ओके। और ये ओप्पो एफ सेवन कौन है ये? ओप्पो एफ सेवन जी का पता नहीं लग रहा। तो अभिनीत आंसर कितना आया तुम्हारा? ठीक है ठीक है, वेरी गुड, चलो ठीक है। ओके ओके संदीप, हाँ मुझे लग रहा संदीप ही है, ठीक है, ओप्पो एफ सेवन वाला, ठीक है ओके। चलिए स्टूडेंट्स क्वेश्चन क्लियर है सबके, कोई डाउट हो तो मुझे हिंट दे देना। अब हम बढ़ते हैं, मैंने कल बताया था आप सबको कि हमें जो सीखने हैं वो पांच पॉइंट सीखने हैं इस चैप्टर को तैयार करने के लिए, फाइव पॉइंट्स, और जिनमें से हम लोग जो हैं थ्री पॉइंट्स कवर कर चुके हैं और हमारे पास बचे हैं, अभी टाइम बच रहा है हमारे पास, तो थ्री पॉइंट बच, कवर कर लिए हमने और टू पॉइंट जो है हमारे पास लेफ्ट हैं, अभी बचे हुए हैं, तो इनको कवर करते हैं। चलिए, दोनों पॉइंट बहुत आसान है, एक साथ कवर होंगे। इसमें हमें क्या सीखना है, इसमें हमें सीखना है परसेंटेज को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना, भिन्न में कन्वर्ट करना, और फ्रैक्शन को परसेंटेज में कन्वर्ट करना स्टूडेंट्स, ठीक है। ये दो बातें सीखनी है। फर्स्ट सेकंड रिपीट करा दूं, कौन बोल रहे हैं ये? बिलाल, उसकी मैंने वीडियो डाल रखी है, वीडियो देख लो आप एक बार पहले, है ना। हाँ, उसमें जो डाउट होगा वो समझा दूंगा आपको, है ना। हाँ, जो भी पूछोगे, ये रिपीट करना यहाँ तो बड़ा मुश्किल काम है, लेकिन वीडियो मैंने बिल्कुल मतलब रिकॉर्डिंग करके डाल रखी है ना। हाँ, तो एक बार वीडियो जरूर देख लेना आप, है ना। हाँ ठीक है बिलाल। चलो स्टूडेंट्स, यहाँ पे हमें दो चीजें सीखनी है अब। एक तो फ्रैक्शन को, सॉरी सॉरी परसेंटेज को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना और सेकंड फ्रैक्शन को परसेंटेज में कन्वर्ट करना। तो मैं यहाँ पर आपको दो पॉइंट बता रहा हूं और कुछ क्वेश्चन करा रहा हूं। तो जब भी परसेंटेज को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना हो बच्चों, डिवाइड बाय हंड्रेड करेंगे हमेशा, ऑलवेज यूनिवर्सल ट्रूथ है ये। जैसे सूरज पूरब से उगता है ऐसे ही ये यूनिवर्सल ट्रूथ है कि परसेंटेज को जब भी फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना होगा डिवाइड बाय हंड्रेड करोगे, और फ्रैक्शन को जब भी परसेंटेज में बदलना होगा तो मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करोगे। दो बात आप लोग नोट कर लो, चाहो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। तो दोबारा ही बताना है अनुज, जब भी प्रतिशत को फ्रैक्शन में बदलना हो अनुज तो हमें हंड्रेड से डिवाइड करना है, ठीक है। उल्टा जो भी नंबर जिसको कन्वर्ट करना है, अभी क्वेश्चन कराऊंगा, जैसे मान लो अनुज फोर्टी परसेंट को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है तो इसी फोर्टी को हंड्रेड से डिवाइड करेंगे ये लोग। हाँ पढ़ते हैं भाई, वो बटे लग के सौ आ जाएगा नीचे, है ना, ये आपको याद रखना टू बाई फाइव हो जाएगा, ठीक है। और उल्टा काम ये है यहाँ पर, अगर फ्रैक्शन को परसेंटेज में कन्वर्ट करना है तो आप क्या करेंगे, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे। चलिए कुछ क्वेश्चन देखते हैं अब। पहले हम लोग परसेंटेज को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना सीखते हैं। फ्रैक्शन का मतलब होता है बच्चों भिन्न। बहुत सारे बच्चे ऐसे हो सकते हैं जो भिन्न को इंग्लिश में ना जानते हो, बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो फ्रैक्शन को हिंदी में ना जानते हो, ठीक है। तो लाइक मान लीजिए फोर्टी परसेंट है जो भी बताया था, इसको तुम्हें फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है तो आप क्या करेंगे स्टूडेंट्स, फोर्टी अपॉन हंड्रेड कर देंगे, खत्म बात। जीरो से जीरो काट देंगे, दो से काट देंगे दो बार, दो से काट देंगे बच्चों पांच बार, आंसर आएगा टू बाई फाइव। मान लीजिए सेवेंटी फाइव परसेंट को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है तो सेवेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड हो जाएगा, और ये बच्चों इसे काट दोगे 25 से तीन बार 25 से चार बार तो हो जाएगा तीन बटे चार। स्क्रीनशॉट लो फटाफट। अभी मैं दो तीन एग्जाम्पल इसके और लिखता हूँ। ठीक है। और एग्जाम्पल देखिए, मान यहीं पर लिखा हुआ है, एक मिनट एक मिनट बच्चों गड़बड़ हो गई, ओके ओके चलो स्टार्ट। ठीक है, मान लीजिए कहीं पर लिखा हुआ है कि वन फिफ्टी परसेंट, ये लो, इसको कन्वर्ट करना है फ्रैक्शन में, तो क्या करेंगे, वन फिफ्टी अपॉन हंड्रेड कर देंगे बच्चों, जीरो से जीरो काट देंगे, पाँच से काट देंगे तीन बार, पाँच से काट देंगे दो बार, ये आ जाएगा बटे दो यानी थ्री बाई टू। यार एक कपिल पागल, ठीक है स्टूडेंट्स, थ्री बाई टू ये लो। ठीक है, आगे देखते हैं इसके अंदर एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। इसके अंदर मान लीजिए कहीं लिखा हुआ वन सेवेंटी फाइव परसेंट, तो इसको कन्वर्ट करने के लिए one seventy five upon hundred करोगे, पच्चीस से काट दोगे सात बार, पच्चीस से काट दोगे चार बार, तो हो जाएगा seven by four. Students screenshot ले लो या कॉपी कर लो साथ के साथ ही। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स। ठीक है, अब एक बात और होती है इंपॉर्टेंट, मान लो मैं आपसे कह रहा हूं कि एक्स परसेंट को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करो। अब देखो मैंने ये क्या करा, मैंने यहाँ पे सिर्फ इतना चेंज करा है कि यहाँ पे न्यूमेरिकल वैल्यू ना देके यहाँ पे मैंने एक वेरिएबल दे दिया एक्स और बोल दिया एक्स परसेंट को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है। पहले दिन बात बताई थी कि गणित अपना नियम नहीं बदलता है, ध्यान रखिए, गणित की खास बात यही है, इसलिए इसको सर्वोपरि माना गया है। तो मतलब कितने रास्ते में रूल रहेगा। रूल ये था कि परसेंटेज को जब भी फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है बच्चों डिवाइड बाय हंड्रेड करेंगे, खत्म बात। इससे ज्यादा हम कुछ कर नहीं सकते, तो फाइनल आंसर हमारा यही है। मान लीजिए मैं आपसे बोलूं बच्चों वाई परसेंट को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करो तो वाई अपॉन हंड्रेड होगा, नो डाउट। ठीक है, परसेंटेज अपना रूल कभी भी चेंज नहीं करता है। तो ये हमारा पॉइंट हो गया है। ठीक है, तो अब आते हैं सेकंड पॉइंट पर स्टूडेंट्स। सेकंड पॉइंट क्या कहता है? सेकंड पॉइंट कहता है किसी फ्रैक्शन को, किसी फ्रैक्शन को, बस बच्चों पांच सात मिनट और लगेंगे, कुछ बच्चे सोच रहे होंगे सर टाइम ओवर हो गया आज। किसी फ्रैक्शन को परसेंटेज में कन्वर्ट करना बच्चों, तो इसमें क्या करते हैं हम लोग, इंटू हंड्रेड कर देते हैं, इंटू में हंड्रेड। जैसे लाइक मान लीजिए आपको थ्री बाई फोर को परसेंटेज में कन्वर्ट करना है, तो आप क्या करेंगे बच्चों, थ्री बाई फोर इंटू में करोगे हंड्रेड, इंटू हंड्रेड करना हमेशा ऑलवेज, इसे काटोगे ट्वेंटी फाइव और ये हो जाएगा बच्चों सेवेंटी फाइव परसेंट।
एक क्वेश्चन और देख सकते हो आप लोग, मान लीजिए मैं लिख दूं यहाँ पर सिक्स बाई फाइव को परसेंटेज में कन्वर्ट करो तो एक ही रूल है, सिक्स बाई फाइव इंटू में हंड्रेड, इसे काट दोगे तो दो बार कट जाएगा, बीस हो जाएगा और जवाब एक सौ बीस परसेंट। तो रूल आपको याद रहना चाहिए मैथ के अंदर, सबसे खास बात यह है कि रूल आपको याद रहना चाहिए। रूल याद है तो सब कुछ चलता रहेगा, ठीक ठीक, ओके। अभी और क्वेश्चन देखो, अभी कहीं जाना नहीं है। मान लीजिए मैंने एक क्वेश्चन दिया बिल्कुल अटपटा और बिल्कुल बकवास क्वेश्चन, ये लो, पांच को फ्रैक्शन में कन्वर्ट, सॉरी पांच को परसेंटेज में कन्वर्ट करो। एक बिल्कुल बकवास क्वेश्चन जो देखने में बड़ा अटपटा लगता है कि जो पांच है इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करो। तो तुम्हें एक नियम बताया गया था कि किसी भी फ्रैक्शन, ये भी फ्रैक्शन ही है, इसके पांच के नीचे एक है जो दिख नहीं रहा, ये भी फ्रैक्शन ही है बच्चों, ठीक है। तो इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करना है तो रूल ये था कि मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करना है, खत्म बात बस। तो जवाब आएगा बच्चों 500 परसेंट। नो टेंशन, मतलब आपको ये नहीं सोचना कि बड़ा अटपटा लग रहा देखने में, लगने दो, कोई दिक्कत नहीं है। मान लो मैं आपसे बोलूं बच्चों कि 50 को परसेंटेज में कन्वर्ट कर दो, तो नियम एक ही है परसेंटेज में कन्वर्ट करने का, इनटू में हंड्रेड कर दो, खत्म बात। और ऐसे कंफ्यूजिंग क्वेश्चन खूब आते हैं एग्जाम में, तो पांच हजार और आगे लगा दो परसेंट, ये लो खत्म गया। और एग्जाम्पल देखो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट। चलिए और एग्जाम्पल देखिए, मान लो मैं बोल दूं आपको कि जो x है इसको परसेंटेज में कन्वर्ट कर दो बच्चों, तो तुम्हें अपना नियम ध्यान रखना है, हंड्रेड से मल्टीप्लाई ही करनी है, ठीक है। तो ये बन जाएगा hundred x multi sorry hundred x percent. मान लो मैं आपसे बोलूं बच्चों y को परसेंटेज में तब्दील करो, कन्वर्ट करो, तो नियम एक ही है, किसी को भी परसेंटेज में कन्वर्ट करना है उसके गुना में सौ लगा दो और जवाब बन जाएगा सौ वाई परसेंट, ये बन जाएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इसको आप लोग कॉपी कर लो और अब बढ़ते हैं आगे होमवर्क के लिए, जो आपको घर से होमवर्क मिलने वाला है, ठीक है आज। ठीक है स्टूडेंट्स, घर के होमवर्क के लिए मैं आपको समझा रहा हूँ क्या क्या करना है आपको, जो आज ट्राई करना है घर से होमवर्क। पीडीएफ सबके पास आ गई होगी, किसी के पास नहीं आई हो तो आप मुझे आ, बता देना, मैं आपको पीडीएफ। हेलो, ये किसकी आवाज आ गई? कोई कुछ कहना चाह रहा है क्या? ये पीडीएफ गलत खोल ली मैंने आपको जल्दीबाजी में। ओहो अरे यार, कभी कभी गड़बड़ हो जाती है। पीडीएफ खोलनी थी, कौन सी खोल दी, कोई सी परसेंटेज की पीडीएफ खोलनी है और परसेंटेज की पीडीएफ कहाँ गायब हो गई? परसेंटेज परसेंटेज परसेंटेज, परसेंटेज की पीडीएफ नहीं दिखाई दे रही क्या आज? ओहो, गड़बड़ तो नहीं हो गई कहीं? परसेंटेज की पीडीएफ, सिंपल इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है मुझे, कंपाउंड इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है, और परसेंटेज की पीडीएफ दिखाई नहीं दे रही मुझे। नहीं, व्हाट्सएप पे तो है मेरे, इसमें एक लिस्ट पड़ी हुई है डाउनलोड की डॉक्यूमेंट्स की, मिल गई बच्चों, मिल गई, ठीक है, हो गया काम, ठीक है। ये लो, बहुत नीचे जाकर के लिस्ट में है, थी तो ऊपर ही, पता नीचे कैसे पहुंच गई। इसके अंदर स्टूडेंट्स आपको करना क्या है, इस पीडीएफ के अंदर स्टार्टिंग के चार टाइप आज आपको घर से करने हैं, स्टार्टिंग के चार टाइप। एक तो टाइप नंबर पहला बच्चों ये वाला, ठीक है, ये करना है, फेस टू फेस के नियम पे आधारित क्वेश्चन है इसके अंदर। और एक है इसके अंदर टाइप नंबर टू, आप देख सकते हो, भिन्न को परसेंटेज में कन्वर्ट करना है, फ्रैक्शन को परसेंटेज में कन्वर्ट करना है, ठीक है। एक इसके अंदर आगे बढ़े हम लोग तो टाइप नंबर आता है स्टूडेंट्स तीन, आप देख सकते हैं इसके अंदर प्रतिशत को भिन्न में बदलना। ये बहुत लो लेवल की बात कर रहे हैं हम लोग, बहुत छोटे छोटे एग्जाम में आते हैं, लेकिन पूरे चैप्टर में हेल्पफुल है आपके। चैप्टर ही तभी होगा जब आपके क्लियर होंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। आगे बढ़ते हैं, इसके अंदर एक टाइप और होगा, और टाइप नंबर फोर, यस, तो ये वाला टाइप आपको। तो आज आपका जो होमवर्क हो गया है वो ये हो गया परसेंटेज में, आज आपको ये चार टाइप कवर करने हैं, चार टाइप जो है कवर करने हैं, और उसके बाद हम लोग मेन क्वेश्चन जो करने कल शुरू कर देंगे। और ध्यान ये रहे कि ऐसा मत सोचना बिल्कुल भी कि इन चार टाइप से एग्जाम में नहीं आता, खूब आता है एग्जाम में। ये कन्वर्ट करने को आ जाते हैं फ्रैक्शन को परसेंटेज में, परसेंटेज को फ्रैक्शन में, फेस टू फेस का नियम, एक संख्या का दूसरी संख्या से परसेंटेज निकालना खूब आते हैं एग्जाम में, ठीक है। और कल से हम लोग यहाँ से क्वेश्चन करने शुरू कर देंगे टाइप फाइव से बच्चों, ये रहा। तो पर डे तीन टाइप कम से कम कर लेंगे हम लोग कवर, तीन चार टाइप, तो जल्दी निपट जाएगा, तीन चार दिन में टॉपिक निपट जाएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। बिलाल, मैंने आपको वीडियो भेजी हुई है, मैं आपको पर्सनल वीडियो भेज दूंगा, ठीक है। और कोई दिक्कत तो मुझे फोन कर लेना आप, है ना, ठीक है बिलाल, ओके बिलाल, ठीक है स्टूडेंट्स, thanks, bye.